अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए हैं। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में tips लेके आए हैं, बहुत ही काम आने वाला है और बहुत ही पैसा बचत होने वाला है। समय और पैसा आपका दोनों बचेगा। चलिए यहाँ पर हम पायल लेकर के यहाँ पर हम tips दिखा रहे हैं। अक्सर पायल जब तक अच्छा रहता है तो पहनने का बहुत ही मन करता है और जब गंदा हो जाता है तो पायल पहनने का भी मन नहीं करता है। पायल हर किसी को पहनने का बहुत ही शौक़ रहता है। तो यहाँ पर हम पायल को कैसे साफ़ करेंगे, यहाँ पर हम ज्वेलर के यहाँ जा कर के हम साफ़ नहीं करेंगे, यहाँ पर हम घर में कैसे साफ़ करेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा यहाँ पर हम कैसे साफ़ करेंगे। यहाँ पर हम पायल को कैसे हम साफ़ करेंगे अभी हम दिखाते हैं आप लोगों को। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा। यहाँ पर हम एक पैसा भी आपका खर्च नहीं होगा और पायल एकदम जैसे ज्वेलर के यहाँ साफ़ होता है एकदम उसी तरह साफ़ होकर के तैयार हो जाएगा। ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगा और ज़्यादा आपका समय भी नहीं लगेगा। अगर घर में साफ़ कीजिएगा तो आपका बहुत ही पैसा भी बचत हो जाएगा और समय का भी बचत हो जाएगा। अब यहाँ पर हम सबसे पहले दिखाते हैं कैसे साफ़ करना है। यहाँ पर हम एक पतीला लेंगे, कोई भी पतीला आप ले सकते हैं। अब यहाँ पर हम एक बड़ा सा कप में यहाँ पर हम पानी डालेंगे। गैस चालू नहीं किए हैं, अभी हम पानी दे करके चालू करेंगे गैस को और यहाँ पर हम पानी को चढ़ा देंगे और पानी को हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। यहाँ पर क्या-क्या हम डालेंगे दिखाते हैं आप लोगों को, वीडियो में बना रहिएगा तब जाके आप लोग को पता चलेगा यहाँ पर हम क्या-क्या चीज़ डालेंगे। घर में सामान है उसी से ही मेरा पायल यहाँ पर एकदम लगेगा। ज्वेलर के यहाँ से हम साफ़ करके आए हैं, एकदम उसी तरह साफ़ हो जाएगा, एकदम वाइट कलर का हो जाएगा। अब यहाँ पर हम दो चम्मच चाय पत्ती लिए हैं और चाय पत्ती लेने के बाद यहाँ पर हम एक चम्मच यहाँ पर हम व्हील सरफ लेंगे, कोई भी सरफ आप ले सकते हैं। यहाँ पर हम एक चम्मच डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम अच्छी तरह से यहाँ पर हम पानी को मिला लेंगे, जैसे अच्छी तरह से घुल जाएगा। अभी पानी अच्छी तरह से गर्म नहीं हुआ है। अब यहाँ पर हम पानी को अच्छी तरह से गर्म कर लिए हैं। देखिए अब यहाँ पर हम पायल को डाल देंगे। दो जोड़ी यहाँ पर हम पायल लिए हैं, दोनों को हम यहाँ पर डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पर आगे हम और कुछ डालेंगे, दिखाते हैं आप लोगों को। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा यहाँ पर हम पायल को घर में कैसे साफ़ करते हैं। जब भी मेरा पायल गंदा होता है तो हम इसी तरह घर में साफ़ कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम नींबू का रस लेंगे, आधा नींबू का रस अच्छी तरह से निचोड़ करके यहाँ पर हम डाल देंगे। नींबू देने से जितना भी आपका गंदगी रहेगा सब निकल आएगा और चाय पत्ती में जो है आपका बहुत ही अच्छी तरह से कलर जैसा एकदम दिखेगा, एकदम वाइट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से पायल को हम खोलने देंगे, ज़्यादा देर तक खोलने नहीं देंगे, दो मिनट तीन मिनट हम खोलने देंगे, इससे ज़्यादा हम नहीं खोलने देंगे। अब देखिए अच्छी तरह से यहाँ पर मेरा पानी खोल रहा है, जो चाय पत्ती वगैरह दी है वो अच्छी तरह से। अभी आपका पायल इस तरह गंदा हो जाता है तो इस तरह करके साफ़ कीजिएगा तो आपका एक पैसा खर्च भी नहीं होगा और मार्केट भी जाना नहीं पड़ेगा ज्वेलर के यहाँ साफ़ कराने के लिए। समय और पैसा आपका दोनों बचेगा। देखिए यहाँ पर चाय पत्ती जो दिए हैं उसका कलर, पायल का कलर कितना सुंदर आ गया है। देखिए कलर भी पायल का एकदम साफ़ होने लगा है। देखिए किस तरह साफ़ होने लगा है। अब यहाँ पर अच्छी तरह से हम दो मिनट तक खुला लिए हैं पानी। अब यहाँ पर हम गैस को हम बंद कर देंगे और फिर हम ठंडा होने के बाद दिखाते हैं यहाँ पर कैसे यहाँ पर हम साफ़ करेंगे। देखिए यहाँ पर हम ठंडा हो गया है। अब यहाँ पर हम एक प्लेट में हम निकाल करके पायल को हम दिखाते हैं कैसे मेरा पायल एकदम साफ़ हो गया है। देखिए देखने में ही लग रहा है कितना सुंदर यहाँ पर साफ़ हो गया। थोड़ा सा यहाँ पर हम घिसेंगे ना तो लगेगा ज्वेलर के यहाँ से हम साफ़ करके आए एकदम उसी तरह चमाचम हो जाएगा आपका पायल। देखिए यहाँ पर हम एक प्लेट में निकाल करके यहाँ पर हम पायल को फैला करके यहाँ पर इस तरह करके एक बरस में हम घिस लेंगे। हल्का हल्का घिसने से ही आपका अभी ये वाला tips आप लोग को अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों। आप लोग लाइक करते, कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया उसी तरह। और दूसरे का साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। शेयर करने से एक दूसरे को बहुत ही इसमें फ़ायदा भी होगा। अभी शादी ब्याह का समय चल रहा है, सीज़न चल रहा है तो पायल ज्वेलर के यहाँ जा कर के हम साफ़ नहीं करवाएंगे, हम घर में ही साफ़ करके हम तैयार करेंगे। और जब मन होगा तब हम पायल को इस तरह करके हम साफ़ करके तैयार करेंगे और पहन सकते हैं। पायल अच्छा रहने से ही पहनने का मन करता है। जब गंदा हो जाता है पायल तो बहुत ही ख़राब भी दिखता है और पहनने का मन भी नहीं करता है। तो लगता है ज्वेलर के पास जाएंगे, लेकिन ज्वेलर के पास जाने का ज़रूरत नहीं है। घर में ही बहुत ही अच्छी तरह से आपका पायल साफ़ हो जाएगा और एक पैसा आपका खर्च भी नहीं होगा और समय भी ज़्यादा नहीं लगेगा। समय और पैसा आपका दोनों बचत हो जाएगा अगर इस तरह पायल को घर में साफ़ कीजिएगा तो। ज्वेलर के पास अगर हम लोग जाते हैं तो बहुत ही पैसा भी ले लेता है और समय भी बहुत ही लग जाता है, इसीलिए ज्वेलर के पास जाने का ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर हम दोनों पायल को हम अच्छी तरह से साफ़ कर लिए हैं। दो जोड़ी यहाँ पर हम पायल लिए हैं, दोनों को हम अच्छी तरह से साफ़ कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम साफ़ पानी से हम धो करके दिखाते किस तरह मेरा। अब यहाँ पर हम पायल को साफ़ करके हम तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम साफ़ पानी से यहाँ पर हम फ्रेश पानी से हम धो करके हम दिखाते हैं आप लोगों को किस तरह मेरा पायल एकदम ज्वेलर के यहाँ धो करके आते हैं एकदम उसी तरह हो गया है। अब यहाँ पर हम एक दूसरा पतीला लिए हैं और इसमें हम डाल देंगे। पर हम पायल को साफ़ पानी से धो करके हम दिखाते हैं आप लोगों को किस तरह मेरा पायल एकदम पहले था और किस तरह अभी हो गया है। एकदम लग रहा है ज्वेलर के यहाँ से हम धो करके आए हैं, एकदम उसी तरह चमाचम हो गया है। देखिए किस तरह हो गया है।
यहाँ पर मेरा पैसा का भी बचत हो गया है और समय का भी बचत हो गया है। दोनों का अगर बचत करना है तो घर में ही इस तरह कीजिए। आपका जितना भी जेवर है चांदी का तो इस तरह करके धो करके तैयार कर लीजिए। आपका समय और पैसा आपका दोनों बचत हो जाएगा। देखिए किस तरह एकदम कलर हो गया है, पहले किस तरह कलर था और अब किस तरह हो गया है। यहाँ पर हम दूसरा बार धोकर दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर जो ख़ास बात ये है, छोटा-छोटा नग लगा हुआ है पायल में, वो एक भी छूटा नहीं है। गर्म पानी दिए उसका बाद भी, उबाले उसका बाद भी एक भी छूटा नहीं है। देखिए किस तरह सब नग चिपका हुआ है। अब यहाँ पर हम दो बार पायल को धो करके हम दिखा रहे हैं किस तरह मेरा पायल एकदम कलर कितना सुंदर दिख रहा है, एकदम वाइट कलर का दिख रहा है। आप कितनों कहीं कुछ पार्टी वगैरह रहे तो हम पहन के जा सकते हैं। देखिए दूसरा साइड भी हम दिखा रहे हैं, दोनों साइड मेरा कितना अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। जो घर में सामान है उसी से ही हम साफ़ करके हम तैयार किए हैं। ज़रूर ये वाला tips आप लोग का पसंद आएगा। पास इस तरह पायल हो गया है तो घर में ही इस तरह करके धो करके आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा अच्छा हुआ कि नहीं हुआ। अब यहाँ पर दिखाते हैं हम नज़दीक से, देखिए मेरा एक भी नग इधर उधर बिखरा नहीं है, एकदम चिपका हुआ है। कभी-कभी क्या होता है, ज्वेलर के यहाँ हम लोग ले जाते हैं तो नग उखड़ जाता है, पता भी नहीं चलता है। जब हम लोग घर लाते हैं तो पहनते हैं तो देखते हैं नग एक दो गो निकल गया है, लेकिन मेरा यहाँ पर एक भी निकला नहीं है। जितना मेरा था नग वो सब चिपका हुआ है। अगर एक भी नग इधर उधर बिखर जाता है, टूट जाता है तो बहुत ही ख़राब दिखता है पायल, पहनने का भी मन नहीं करता है। लेकिन कितना सुंदर सब चिपका हुआ है, देखिए एक भी नग मेरा इधर उधर बिखरा भी नहीं है, टूटा भी नहीं है। और कितना सुंदर यहाँ पर हम साफ करके तैयार कर लिए हैं। ज़रूर ये वाला tips आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक शेयर और subscribe ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में। फिर हम अगले tips इसी तरह।